हेलो स्टूडेंट, आप सभी का ONLY UPSC और ओनली सरकारी एग्जाम के चैनल का पर आपका स्वागत है। अभी आप ONLY UPSC पे हमें देख पा रहे हैं। आज हम आपके सामने एक ऐसी स्टोरी लेकर आए हैं जो कि है एक मजदूर के बेटे की, जिन्होंने UPSC की तैयारी की और उनके बेटे को, मतलब मजदूर का बेटा था, उनके बेटे को कैसे UPSC पास किया, कैसे नौकरी की तैयारी की थी, उसके बारे में बताएंगे। बहुत सारे लोग यहाँ पे आते हैं और comment बॉक्स में लिखते हैं कि इसका क्या काम है हमारी UPSC से, क्या इसका क्या लेना देना है, कि आप ऐसी चीज़ें क्यों दिखाते हो। तो मैं आप सभी से सिर्फ इतना कहना चाहूँगा इसमें कि हम इसलिए इस चीज़ को दिखाते हैं यहाँ पर आपके लिए कि जो बच्चा गांव में है, गरीब है और वो तैयारी कर रहा है UPSC की या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की। मैं सिर्फ UPSC के उदाहरण के तौर पर, क्योंकि ये UPSC के मजदूर के बेटे ने UPSC को परीक्षा में सिलेक्शन लिया है, तो उससे उन सभी छात्रों को जो कि गांव में रहते हैं, गरीब हैं, उनको एक प्रेरणा मिलती है। उस प्रेरणा के लिए हम आपके सामने ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स लेकर आते हैं जिससे बीच बीच में अगर आपकी तैयारी को हम बूस्ट करने की कोशिश करते हैं, आपको हम ये आशा दिलाते हैं कि हाँ, आप इस तैयारी को बहुत आसानी से अगर आप रेगुलर तरीके से पढ़ाई करके आप कर सकते हैं। आप कहें मजदूर हैं, गरीब हैं, कुछ भी हैं, आप तैयारी करके UPSC को वो कर सकते हैं, बीट कर सकते हैं। अब मैं आपके सामने उस पूरे वाक्य को बताता हूँ कैसी उन्होंने तैयारी की थी, कौन है वो आपके सामने मैं लेकर आऊँ। उससे पहले मैं अनुरोध करूंगा आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा जितने लोगों तक हो सके। और हमने ओनली सरकारी एग्जाम के सामने नया चैनल स्टार्ट किया, इस पर हमने स्टार्ट मैथ्स की क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। जितने भी सरकारी एग्जाम हैं अभी आने वाले, उस पर एग्जाम के सबके लिए ये चैनल है। आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें जा करके आप सभी आसानी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को बताइए, क्योंकि यहाँ पर आपको एक रुपये नहीं लगने वाला है। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जिनकी इस समय हमारे पास आ रहे हैं कि प्रमोशन के लिए, कि हमारा प्रमोशन कर दीजिए, हमारे बुक्स की प्रमोशन कर दीजिए, हमारा कोचिंग की प्रमोशन कर दीजिए। लेकिन हमने लोगों को मना किया हुआ है और हमने साफ तौर पर मना किया है कि हम ऐसी कोई प्रमोशन नहीं करेंगे। हाँ, छात्रों के हित में अगर कुछ होगा तो छात्रों को बुक्स की जरूरत पड़ती है, किताबों की, तो हम जरूर करेंगे, जैसा एनसीईआरटी हमने बता दिया है। अब हम बुक्स के बारे में आपको बताएंगे कुछ कौन सी बुक्स लेनी है। तो सबसे पहले हम आपको उस तरफ लिए चलता हूँ कि मजदूर के बेटे की कहानी। फिर आपको बता दूँ, ओनली सरकारी एग्जाम को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और आप बताते हैं आपको कि क्या है आखिर ये कौन है। मैं इनका नाम बता दूं, ये है जोसेफ जोसेफ के बारे में मैं आपको बता दूं क्या कहानी पूरी की पूरी है। आगे पर बता दूं आपको कि अगर एक इंसान कुछ करने को ठान ले तो क्या कुछ नहीं कर सकता। आज आपको ऐसे ही शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी हेक्टिक नौकरी के दौरान UPSC की तैयारी कर परीक्षा को पास किया। आइए जानते हैं उनके बारे में। यहाँ पर हमें एक और जानने बताएंगे आपको कि कुछ लोग जो नौकरी कर रहे हैं कहीं से, बहुत सारे स्टूडेंट हमारे हैं यहाँ पर UPSC में, ONLY UPSC में, कि जो तैयारी कर रहे हो, कहीं जॉब करते हो, कहते हैं सर हम लोग शाम को आते हैं और आप शाम को क्लास अपलोड किया करें। तो उनके लिए भी मोटिवेशनल है, जो गरीब हैं परिवार से, उनके लिए भी एक तरह से एक प्रेरणा है ये स्टोरी, इसलिए जाननी चाहिए और सुननी चाहिए कि आप इस प्रेरणा से आपको आने वाले समय में एग्जाम में आपको बीट करने में बहुत सफलता मिलेगी, क्योंकि एक प्रेरणा ही होगी जो आपके लिए आपको किसी भी परीक्षा के, किसी की परीक्षा के फतेह को दिला सकती है, क्योंकि कॉन्फिडेंस बहुत बड़ी चीज़ होती है। अब आइए बढ़ते हैं कि कौन है, इनके बारे में बता दूं आपको। ये शख्स का जो नाम मैं बताने जा रहा हूँ जोसेफ के मैथ्यू हैं। जी हाँ साहब, जोसेफ के मैथ्यू, इनका नाम है जोसेफ के मैथ्यू, जोसेफ के मैथ्यू नहीं है, इनका नाम पूरा है जोसेफ के फॉर काइट वाला के और मैथ्यू। इन्होंने UPSC परीक्षा में 574 रैंक हासिल की है। परीक्षा की तैयारी करने से पहले दिसंबर 2010 को अखिल भारतीय एम्स परीक्षा को भी क्रैक किया था, जिसके बाद उनकी नियुक्ति ट्रामा सेंटर में सर्जिकल केयर यूनिट में नर्स के पद पर हुई थी। या नर्स के पद पर हुई थी, यानी कि एक व्यक्ति जो जिनके पिता मजदूर थे, उसके बाद उन्हें छोटी छोटी नौकरियां कोई प्राप्त की, उसके बाद उन्होंने नर्स के पद पर उन्हें वहां हुई। आपको बता दें कि मैथ्यू के कोट्टायम के सरकारी मेडिकल कॉलेज से ग्रेजुएशन की पढ़ाई की। केरल के जो बैक वाटर है वहां पे कुमार कोम गांव से हैं और उन्हें उनके पिता एक दिहाड़ी मजदूर थे, खेती कर रहे थे। उन्होंने हमसे बात करते हुए बात किया तो हमने उन्हें कहा कि मेरा प्लान था कि दिल्ली आकर IAS की UPSC परीक्षा देनी है। दिल्ली में UPSC परीक्षा में काफ़ी कोचिंग सेंटर्स थे, इसके साथ ही कई दोस्त ऐसे भी थे जो इस परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। उन्होंने कहा मैंने ऐसा सोचा कि एक बार परीक्षा देना चाहिए, जिसके बाद साल 2012 में पहली बार मैंने UPSC की परीक्षा दी थी। पहले प्रयास में कोई कोचिंग नहीं ली थी, पहले प्रयास में हुआ तो नहीं, लेकिन मालूम चला ये अगर मेहनत की जाए तो परीक्षा क्लियर हो सकता है। वहीं दूसरे प्रयास में मेरे प्रीलिम्स को क्लियर कर लिए हो गया था, लेकिन मेंस में सिलेक्शन नहीं हुआ था। मैथ्यू ने कहा कि पांचवें प्रयास में मैंने UPSC परीक्षा पास की है। मैथ्यू ने बताया कि नर्स की नौकरी काफी हेक्टिक होती है, जिसमें कोई शेड्यूल नहीं होता है। मेरी शिफ्ट 8 घंटे की होती है, मेरा पूरा समय उसी में चला जाता है। उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई फिक्स शेड्यूल नहीं था, जिस जिस दिनों मेरी सुबह की शिफ्ट थी मैं शाम को पढ़ाई करता था, और लेकिन महीने में 6 महीने में 6 दिन जब मेरी नाइट शिफ्ट होती थी तो मैं समय निकालता था और जो मैंने भी अध्ययन किया था उसके बारे में रिवाइज्ड कर सकूं। मेरी अधिकांश तैयारी ऑनलाइन उपलब्ध सामग्री से हुई थी। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, इन्होंने जो चीज़ कहा कि मेरी अधिकांश तैयारी ऑनलाइन तैयारी से हुई थी, इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो लोग भी जॉब कर रहे हैं कहीं पे, गरीब परिवार से हैं, ऑनलाइन मतलब हम जो प्रयास करा रहे हैं आपको कोरोना काल में ऑनलाइन बहुत तेज़ से बढ़ा है ऑनलाइन क्लासेस की, और हम लोग तो काफ़ी पहले से ऑनलाइन लोगों को, हमारा प्रयास है कि ऑनलाइन में माध्यम से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आपको क्लासेस मिले, फ्री क्लास मिले। इसलिए UPSC का जो हमने शुरू किया था, और जब हमने UPSC शुरू किया था तब लोग कहते थे शुरुआत है, अभी फ्री में होगा, बाद में पेड कर देंगे। लेकिन हमने अभी तक कोई सिंगल ऐड भी आपके लिए नहीं चलाया है कि एक ऐड ले लीजिए, बुक ले लीजिए। नहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं प्रकाशन पब्लिकेशंस के ऐड देते हैं। बहुत सारे ऐसे पब्लिकेशन थे जो हमारे पास आए लेकिन हमने मना किया। इसलिए अब हमने ओनली सरकारी एग्जाम, हर तरह के एग्जाम, सरकारी एग्जाम के लिए तैयारी शुरू करा दी है। आपको चैनल सब्सक्राइब करना, ओनली सरकारी एग्जाम का क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं और आपको शुरू से पढ़ना। अगर आपके कोई दोस्त आसपास हैं तो मेरा आपसे निवेदन है क्योंकि गरीब बच्चों के लिए हम जो ये मुहिम लेकर आए हैं, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने आसपास गांव में आपके दोस्त हों जो कि मान लीजिए अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, अगर उनको इच्छा थी तो कृपया करके उनको मोटिवेट करिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कराइए ओनली सरकारी एग्जाम को, और देखिए आपके आसपास जो लोग हैं, गरीब हैं, जिनको कहीं से भी शिक्षा नहीं मिल पा रही है, वो इस एग्ज़ाम की तैयारी करके और फ्री ऑफ कॉस्ट अपने घर बैठ करके और आप तैयारी कर सकते हैं। अब मैं कमेंट्स के बारे में बता दूँ, क्लासेस हम लोग और बढ़ा रहे हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड होंगी। कमेंट्स के बारे में बता दूं कि बहुत सारे लोग का कमेंट्स आता है इसमें हमारे पास कि आप लोग तो एडवर्टीजमेंट से कमा रहे हो पैसे, जो यूट्यूब के एडवर्टीजमेंट के आते हैं। मैं आपको बता दूं, जो लोग कह रहे हैं यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कहते हैं, आप स्टूडेंट, आपको बताना ज़रूरी है कि हम लोग अगर, हाँ हमारे पास रेवेन्यू आता है एडवर्टीजमेंट का, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि एक क्लासेस कराने के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस है। जो सर आपके पास आते हैं, जहाँ ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, जहाँ रिकॉर्ड होता है, जहाँ एडिट होता है, सारे एक्सपेंसेस होते हैं। तो ऐसा नहीं कि हमारे पास कुछ एक्सपेंसेस पैसे नहीं आते, लेकिन उनके टीचर के एक्सपेंसेस, ऑफिस के एक्सपेंसेस, कुछ खर्चे हैं। तो ऐसा हम नहीं कह रहे कि हमने एडवर्टीजमेंट हम आपको पैसा हमारे ऊपर आपके ऊपर कर रहे हैं, लेकिन ये है ज़रूर है कि हमें इनिशिएटिव जो लिया हमने, हम चाह रहे हैं कि इस इनिशिएटिव से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का लाभ हो। तो अगर आप सभी चैनल को हमारे सब्सक्राइब करते रहिए, इस ओनली सरकारी एग्जाम को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी इस तरह की एग्ज़ाम, जैसे हमने आपको मोटिवेशनल कहानी सुनाई है आपको मैथ्यू जी की, ये वाकई बहुत मोटिवेशनल है। आप सरकारी कहीं एग्ज़ाम पढ़ाई कर रहे हैं, हम आपके जी कहीं आप इस समय कहीं जॉब कर रहे हैं, तो सब आपके लिए भी है, आप गरीब परिवार से तो आपके लिए भी है।
तो आप हर टाइप के एग्जाम की तैयारी हमारे यहाँ कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।